हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। जो है जिमीकंद या सूरन या फिर ओल जिसे बोला जाता है, उसकी बहुत ही चटपटी स्वादिष्ट सब्जी जो कि विंटर में बनता है और विंटर में मिलता भी है। विंटर में इसे खाना चाहिए क्योंकि इसे शरीर में गर्माहट बनी रहती है, कफ वगैरह रहता है उसे भी निकालता है और भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो चलिए इसकी रेसिपी आज मैं बनाने जा रही हूँ। आज मसालेदार चटपटी चटपटी स्पाइसी सब्जी बनाने जा रही हूँ जो कि बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो पहले जिमीकंद को हम ऐसे कट लगा लेते हैं और काटने के बाद थोड़ा छोटे छोटे पीसेस में हम काट लेते हैं। काटने के बाद इसे दो थोड़ा देर पानी में डुबा कर लग रख लीजिए और उसके बाद इसे हम कुकर में उबलने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये देखिए कुकर में मैं इसे डालकर उबालूंगी। पानी में आप इसे 10-15 मिनट डालकर छोड़ दीजिए, जिससे कि इसमें जो खुजली करने का जो होता है जो तत्व वो निकल जाता है और खुजली कम होता है। अलग अलग जगह का जिमीकंद अलग अलग प्रकार का होता है, कहीं का ज़्यादा खुजली करता है, कहीं का कम। और उबालने के टाइम थोड़ा सा नींबू का रस निचोड़ दीजिए, दो चार बूंद निचोड़ दीजिए, उतना काफ़ी, ज़्यादा मत नहीं वरना ज़्यादा खट्टा लगेगा। और नहीं चाहे तो आप खट्टा अगर जिमीकंद आपका खुजली ज़्यादा नहीं करता है तो नींबू रस डालने का भी ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद देखिए मैं दो सीटी लगाने के बाद इसे चेक की हूँ तो ये मेरा उबल गया है। अगर नहीं उबला है, उबला रहता है कभी कभी तो दो एक या दो सीटी और लगा सकते हैं। अलग अलग जगह का जिमीकंद का क्वालिटी अलग अलग होता है, कहीं का थोड़ा देर से उबलता है, कहीं का जल्दी उबलता है। तो इसे आप ज़रूर देख लीजिए पहले दो सीटी लगाकर मीडियम आंच पे। और उसके बाद मैं इसे छील लेती हूँ। छीलने के बाद इसे छोटे छोटे पीसेस कर लीजिए। पीसेस करने के बाद इसे हम धूप में एक से दो घंटे के लिए ऐसा छोड़ देते हैं। कई लोग इसे डायरेक्ट बना लेते हैं, पर इसे थोड़ा देर धूप दिखाने के बाद बनाने से भी ज़्यादा अच्छा टेस्टी बनता है और इसका जो खुजली वाला जो तत्व होता है वो कम हो जाता है। या चाहे तो पंखे के नीचे आप छोड़ सकते हैं दो घंटे के लिए, दो से तीन घंटा छोड़ सकते हैं, या फिर एक दिन पहले आप इसे तैयारी करके दूसरे दिन भी आप बना सकते हैं। तो इसी देर देखिए धूप से मैं ले आई हूँ और इसका जो पानी वगैरह है थोड़ा सूख गया है। और उसके बाद यहाँ पर ये मसाला तैयार कर रही हूँ। तो मसाला तैयार करने के लिए यहाँ पर मैं लहसुन की कलियाँ ले ली हूँ और एक प्याज ले ली हूँ और यहाँ पर आधा इंच अदरक का टुकड़ा है और टमाटर ले ली हूँ। टमाटर को मैं अलग ग्राइंड करूँगी और ये तीनों को मैं एक साथ ग्राइंड कर लूँगी। चाहे तो आप यहाँ पर लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं ग्राइंड करने के टाइम। तो मैं यहाँ पर दो तीन लाल मिर्च ऐड कर ली थी, लाल या हरी मिर्च। लाल मिर्च से कलर अच्छा आएगा तो लाल मिर्च जो हरा मिर्च जो लाल हो जाता है वो डाल सकते हैं या फिर सूखा लाल मिर्च डाल सकते हैं। और ये देखिए सरसों का तेल ले ली हूँ। तो सरसों का तेल यहाँ पर मैं थोड़ा सा ज़्यादा ली हूँ, तो सरसों का तेल थोड़ा ज़्यादा लीजिए जिससे कि अच्छे से फ्राई हो जाए। तो यहाँ पर सरसों के तेल में इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। अगर आप सरसों का तेल पसंद नहीं करते तो कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से फ्राई करना बहुत ज़रूरी है। जितना अच्छा आप इसे फ्राई करेंगे उतना ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट आपका सब्जी बनेगा और खुजली बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इसे फ्राई करने के बाद निकाल लेते हैं। और उसके बाद अगर तेल अगर ज़्यादा लग रहा है आपको तो तेल को कम कर लीजिए। ऐसे थोड़ा सा तेल ले लीजिए, दो से तीन चम्मच तेल ले ली हूँ। और उसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा सरसों और हींग डाल दीजिए और कुछ खड़े गरम मसाले हैं जैसे कि तेज़ पत्ता है और दालचीनी है और यहाँ पर छोटी इलायची, बड़ी इलायची, काली मिर्च, ये सब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ। और उसके बाद हम यहाँ पर मेथी का सीज़न है तो मेथी और हरी मिर्च डाल दीजिए इससे और इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर मेथी नहीं है तो मेथी को स्किप कर सकते हैं। तो सभी को हम अच्छे से थोड़ा सा इसे फ्राई कर लेते हैं।
ये बहुत स्वादिष्ट सब्जी बनता है, इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, बहुत पसंद आता है। मुझे ज़्यादातर ऐसे बनाना पसंद होता है मसालेदार, अगर मैं बिना खट्टे में बनाती हूँ तो, नहीं तो खट्टे में बनाती हूँ, जिससे कि मुझे दोनों का टेस्ट अलग-अलग लगता है और बहुत स्वादिष्ट लगता है। जिमीकंद तो वैसे सभी को पसंद होता है, इसका हर रेसिपी बहुत ही अच्छा बनता है, चाहे अचार बना लीजिए चाहे कुछ और भी बना लीजिए। तो ये देखिए जो हमने मसाला तैयार किया था अदरक लहसुन और प्याज वाला, वो डाल देते हैं और इसे भी थोड़ी देर हम अच्छे से भून लेते हैं। और इसी मिक्सी में मैं अब टमाटर को भी ग्राइंड कर लेती हूँ। तो ये देखिए इसे हम थोड़ी देर भूनते हैं, जिससे कि प्याज का और अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो चला जाए। तो इसे थोड़ा देर हमें भूनना होता है, करीब तीन से चार मिनट में इसे भून लेती हूँ, जिससे कि एक अच्छे से खुशबू भी आने लग जाता है भूनते भूनते और इसका जो कच्चापन है वो चला जाता है। और उसके बाद ये जो टमाटर का हमने पेस्ट बनाया है उसे डाल देते हैं। तो टमाटर का पेस्ट को डाल के भी अब थोड़ी देर से हम टमाटर का अच्छे से, मतलब सभी मसालों को अच्छे से तेल छोड़ते तक हम इसे अच्छे से भूनेंगे। जितना अच्छा आपका मसाला भूनेगा उतना ज़्यादा अच्छा लगेगा, कच्चापन रहने से टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है। तो जैसे आप पनीर वनीर की सब्ज़ी बनाते हैं, छोले वगैरह बनाते हैं, वैसे ही अच्छे से आपको इसे भूनना है। अब यहाँ पर कुछ सूखे मसाले ऐड कर रही हूँ, जैसे कि धनिया पाउडर है, हल्दी पाउडर है और लाल मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, आपको जितना तीखा पसंद है या नहीं है उसके अनुसार से। और थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दीजिए। तो सभी पाउडर को मैंने यहाँ पे डाल दिया है, थोड़ा सा लाल मिर्च डाल देती हूँ और बस इसे अच्छे से हमें अच्छे से भूनना है। तो करीब दो तीन मिनट इसे अच्छे से और भून लेते हैं। वैसे हमारा मसाला देखिए अच्छे से भून चुका है। और उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने फ्राई करके जो जिमीकंद रखा था उसे हम डाल देते हैं। और यहाँ पर जो हमने जो मसाला पीसा था उसी में थोड़ा सा पानी डालते हुए इस पानी को डाल देती हूँ। यहाँ पर मैं गर्म पानी यूज़ कर रही हूँ। गर्म पानी डालने से इसका टेस्ट और अच्छा आता है, तो आप गर्म पानी करके ही डालिए सब्जी में, क्योंकि हम सब्जी जो बनाते रहते हैं वो गर्म रहता है और ठंडा पानी डालते हैं तो टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता। तो थोड़ा सा गर्म डालिए तो इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छे से आएगा। तो यहाँ पर गर्म पानी ऐड कर रही हूँ थोड़ा, और जितना आपको ग्रेवी चाहिए उतना आप यहाँ पर पानी ऐड कर सकते हैं। तो इसका ग्रेवी जो है थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा ही ज़्यादा अच्छा लगता है, पर थोड़ी देर पकेगा तो थोड़ा सा और सूखेगा, इसलिए थोड़ा सा पहले मैं पतला करूँगी इसे और उसके बाद पकने के बाद ये ऑलरेडी गाढ़ा हो जाएगा। तो देख सकते हैं अभी कितना गाढ़ा है। तो थोड़ा सा पानी इसमें हम और ऐड करते हैं क्योंकि थोड़ा सा पक कर ये इतना गाढ़ा वापस फिर हो जाएगा। तो बस इतना पतला ठीक लग रहा है मुझे। तो बस मैं यहाँ पर पानी अब इतना ही ऐड कर रही हूँ और इसे थोड़ी देर ढककर पकाती हूँ। तो ये देखिए थोड़ी देर ढककर पका लीजिए इसे। और ये देखिए कितना अच्छा उबाल आने लग गया है, कलर भी कितना अच्छा आया है, बहुत ही सुंदर कलर आया है। इसमें नमक हमने नहीं डाला था तो अब नमक भी हम डाल देते हैं।
और गरम मसाला, आप घर का बना कोई गरम मसाला है जिसे आप पसंद करते हैं, छोले वगैरह या फिर कोई भी स्पाइसी सब्जी में डालना, तो वो आप गरम मसाला डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर घर के जैसे स्वाद वाला गरम मसाला यहाँ पर ली हूँ। तो ये है डिवाइन अर्थ का गरम मसाला, जो कि घर में जैसे हम बनाते सेम वैसे ही बनता है। देख सकते हैं कलर भी और टेस्ट भी बहुत अच्छा है। जैसे घर में हम लोग बनाते सेम वैसे ही इसका टेस्ट आपको मिलेगा, घर जैसे स्वाद। और इसे कूट कूट कर बनाया गया है, कूट कर, जैसे कि पहले जो कूट कर बनाते थे वैसे तो इसका जो स्वाद है और जो टेस्ट है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होता है, बहुत ही अच्छा आता है खुल के। तो आप भी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। और उसके बाद ये देखिए मैं इसे डाल देती हूँ और इसे मैं ढक देती हूँ, जिससे कि इसका खुशबू बहुत अच्छे से इसमें आ जाए। तो देख सकते हैं सब्ज़ी कितना अच्छा बना है, बहुत ही टेस्टी लगता है सब्ज़ी दोस्तों, ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। मुझे तो बहुत पसंद है, इसलिए मैं आप लोगों से शेयर भी कर रही हूँ। तो ये देखिए अब थोड़ी देर पकने के बाद इसे आप ग्रेवी को चेक कीजिए, जितना आपको रखना है तो इतना ठीक है। इसे आप चावल के साथ या रोटी के साथ खाइए, सभी में बहुत अच्छे लगता है। तो बस गैस को बंद मैं कर दी हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ धनिया की पत्ती। और धनिया की पत्ती डालने के बाद इसे ढककर हम रख देते हैं। और उसके बाद इसे आप जिसमें भी आपको डालना है उसमें आप डालकर सर्व कर दीजिए। तो हमारा सब्जी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार है। ये देखिए कितना स्वादिष्ट सब्जी है, बहुत ही अच्छी ग्रेवी भी आया है। इसे मैं अब डाल देती हूँ और ये देखिए इसका कलर है ना, बहुत सुंदर कलर। तो ज़रूर इसे बनाइएगा दोस्तों, खाने में भी उतना चटपटा लाजवाब है, जितना अच्छा दिख रहा है उतना खाने में भी आपको स्पाइसी, टेस्टी और स्वादिष्ट सब्जी बनके तैयार है। साथ में जिमीकंद का फ़ायदे तो आप सभी जानते ही हैं। तो कैसा लगा आज की रेसिपी ज़रूर मुझे कमेंट कर कर बताइएगा। तो चलिए हम अगले वीडियो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।